नमस्कार, स्वागत है आपका prime tv पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम HealthMantra. जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार HealthMantra में हमारा एक नया टॉपिक रहता है, एक नया कोई सेगमेंट रहता है जिसपे हम लोग हर बार एक नए डॉक्टर से बात करते हैं। ऐसे ही आज हम एक Schizophrenia पे बात करने वाले हैं, जिसके लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Dr.SupreetBali, जो कि एक साइकोलॉजिस्ट है। उनसे जानेंगे Schizophrenia के बारे में कि किस तरीके से हम उसको टाइमली उसको जज कर सकते हैं और उसका समय रहते उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो आइए सीधे बात करते हैं Dr.SupreetBali से। मैम, आपका हमारे शो में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you मुझे बुलाने के लिए।
मैम, हम लोग हर बार एक मतलब अपने HealthMantra शो में एक टॉपिक पे बात करते हैं, क्योंकि बहुत लोगों के डिजीज़ के बारे में पता होता है, बट एक बहुत इनिशियल लेवल पे उनको बहुत सारी चीज़ें नहीं पता होती हैं, जिसकी वजह से हम ऐसा सेगमेंट रखते हैं। तो हम आज Schizophrenia पे बात करने वाले हैं। तो मैम, जानना चाहेंगे सबसे पहले तो आप उसको डिस्क्राइब करिए कि Schizophrenia होता क्या है।
जी, Schizophrenia एक सीरियस साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है। बेसिकली ये मेंटल इलनेस है, ये बहुत सीरियस साइकेट्रिक डिसऑर्डर है जिसकी वजह से एक इंसान की जो इस डिसऑर्डर से सफ़र करता है उसकी सोचने की, उसकी फील करने की और उसकी नॉर्मल बिहेव करने की जो शक्ति है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाती है, कहीं ना कहीं ठीक से फंक्शन नहीं करती है।
मैम, और अगर हम इनके कारणों पे बात करते हैं तो क्या कारण रहता है ये इस तरीके की डिजीज़ होने का?
कई कारण हो सकते हैं Schizophrenia के। Schizophrenia के जो इम्पोर्टेंट कारण है वो होता है altered brain chemistry and structure, जिसे हम कहते हैं कि जो हमारा ब्रेन है उसके अंदर जो हार्मोन्स होते हैं उनका जो बैलेंस होता है वो बिगड़ जाता है। फिर जेनेटिक फैक्टर्स भी कारण होता है Schizophrenia का। कई बार इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जो होते हैं वो भी कारण होते हैं Schizophrenia के। उसके अलावा किस तरह का कोई ऐसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन या फिर ड्रग्स का यूज़ करने वाले लोग भी इस कारण से इस प्रॉब्लम से पीड़ित होते हैं।
अच्छा मैम, अभी आपने कई सारे कारण बताए हैं, जिसमें एनवायरमेंटल बनाया है, स्ट्रेस बताया है, ड्रग बताया है, बहुत सारे आपने कारण अभी बताए हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
उनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए कि मतलब किस तरीके से, क्योंकि हम लोग एक डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि आखिर अगर हम एनवायरमेंटल की बात करते हैं तो एनवायरमेंटल से किस तरीके से हम Schizophrenia पे हम लोग एकदम से अफेक्ट कर पाता है और क्यों होता है, तो उसको थोड़ा सा हमें प्लीज़ ब्रीफ।
देखिए, जो मेन कारण जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, altered brain chemistry and structure, जिसे हम कहते हैं कि दिमाग में जो केमिकल्स होते हैं उन केमिकल्स में असंतुलन हो जाता है, लाइक उनका लेवल बिगड़ जाता है। तो दो मेन केमिकल्स जो हुए हैं, सेरोटोनिन एंड डोपामिन, ये बहुत हाई हो जाते हैं। एज अ रिजल्ट उससे जो नॉर्मल फंक्शनिंग्स हैं वो नहीं हो पाती हैं। Then genetic कारण क्या होता है कि एट टाइम्स इंसान के अंदर अगर आपके पेरेंट्स को है ये प्रॉब्लम और आपके अंदर ये प्रॉब्लम होने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उसके अलावा अगर आपके अंदर ये सिचुएशन है और अभी इनिशियल फेज पे है और इतने सिम्टम्स क्लियर नहीं है तो वो नहीं दिखता है, बट इन्वायरमेंटल फैक्टर्स ऐसे हो जाते हैं, जैसे कि हमने अभी देखा कोविड में कितने तो लोगों की तबीयत को अफेक्ट करा। कई लोग जो बिल्कुल एब्सोल्युटली बिजी थे अपने जॉब में, अपनी लाइफ में, ऑल ऑफ सडन उनकी जॉब चली गई या किसी अपने क्लोज वन की डेथ हो गई। तो इस तरह के कारण जो होते हैं, अगर आपके अंदर दबे हुए सिम्टम्स हैं तो कोई भी ऐसा स्ट्रेसफुल एपिसोड हो तो वो उसको बढ़ाता है, वो उसको जागरूक करता है, तो वो बंदा फेस करता है, तो इन्वायरमेंटल फैक्टर हो जाता है। और when it comes to drug use, तो किसी भी सब्सटेंस का यूज़ करना या एक्सेसिव ड्रग्स का यूज़ करना, तो इस तरह के जो लोग जो इस तरह के ड्रग्स को यूज़ करते हैं उनमें भी बहुत जल्दी ये जो सिम्टम्स हैं ये आ जाते हैं, अगर उनमें ऑलरेडी ये सिम्टम्स डॉर्मेंट हैं।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि अभी हम लोग कारण पे बात करें, आपने काफ़ी अच्छा डिस्क्राइब किया है कि किस तरीके से कारण होते हैं और किस तरीके से अफेक्ट करते हैं। फिलहाल हम एक लक्षणों पे बात करना चाहते हैं कि लक्षण और जो संकेत है किस तरीके से वो लक्षण देखे जा सकते हैं जिस वजह से हम ये है कि टाइमली एक डॉक्टर से कंसर्न कर सकें। तो कौन कौन से लक्षण होते हैं Schizophrenia के?
जब हम Schizophrenia की बात करें तो काफ़ी सारे लक्षण होते हैं, जैसे बायोलॉजिकल लक्षण होते हैं, then cognitive लक्षण होते हैं, फिर मूड्स वाले लक्षण होते हैं। बट जो मेन लक्षण है जिसे देख के बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए और हमारे जो साइकेट्रिस्ट्स हैं उनको रेफ़र कर देना चाहिए, वो है हेलुसिनेशन और डिल्यूजन। तो एक हेलुसिनेशन हम कहते हैं, हेलुसिनेशन जहाँ पे एक इंसान को ऐसी बातें सुनाई देती हैं या ऐसी बातें दिखाई देती हैं जो एक्चुअल में नहीं होती। जब हम उस इंसान के साथ होते हैं तो वो कहता है कि देखा तुमने सुना, मुझे कुछ सुनाई दिया, बट हमें वो नहीं सुनाई देता, बट उन्हें वो बहुत अच्छे से सुनाई देता है। और डिल्यूजनल ऐसे इंसान होते हैं जिन्हें लगता है कि सारी दुनिया मेरे अगेंस्ट है। डिल्यूजन्स में भी टाइप होती हैं, जैसे डिल्यूजन ऑफ प्रोसिक्यूशन, फिर delusion of what you call it religion, then delusion of what you call at times it is infidelity. जैसे प्रोसिक्यूशन और रिग्रेशन वाले डिल्यूजन जो होते हैं इनमें क्या होता है, कोई भी इंसान, दो इंसान भी बात कर रहे होते हैं तो उसको लगता है ये मेरे बारे में बात कर रहे हैं और उसको ऐसे लगता है सारी दुनिया मेरे अगेंस्ट साजिश कर रही होती है। इनफिडिलिटी वाले में ऐसा होता है, उसे लगता है कि मेरी वाइफ का किसी और के साथ अफेयर चल रहा है या वाइफ को लगता है मेरे हस्बैंड का किसी और के साथ अफेयर चल रहा है। तो रिलीजियस का ये होता है कि एट टाइम्स बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाते हैं रिलीजन को लेके कि मेरे धर्म के बारे में कुछ इस तरह से कैसे बोल दिया, काटने मारने पे, तो वो नॉर्मल नहीं है। सो ये मेन कारण है हेलुसिनेशंस एंड डिल्यूजन्स जो हैं, ये मेन कारण और मेन सिम्टम्स हैं जो बहुत ही सामने से नज़र आते हैं एंड इनको इग्नोर नहीं करना चाहिए।
अच्छा, आपने अभी जैसे लक्षण पे हमने बहुत सारी बात कही, आपने कई सारे लक्षण भी बताए हैं, लेकिन ये होता है कि कभी-कभी लोग जज नहीं कर पाते हैं, कि एक्चुअल में गेस नहीं कर पाते हैं कि ये जो लक्षण है वो नॉर्मल तरीके से लेते हैं, वो लोग ये नहीं जान पाते हैं कि ये एक बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं। तो किस तरीके से हम पहचान सकते हैं कि ये एग्जैक्ट Schizophrenia के ही लक्षण हैं, तो उनके क्या डिफरेंस, हम किस तरीके से उसको डिफरेंस कर सकते हैं?
जी, देखिए क्या होता है, हम लोग बहुत ही जल्दी किसी को जज कर लेते हैं और कोई इंसान कुछ अलग होता है हमसे तो हम उसको सीधा पागल घोषित कर देते हैं, हम उसको सीरियसली नहीं लेते हैं। जब इस तरह के सिम्टम दिखाई दे कि जो इंसान बहुत एक्टिव था काफ़ी टाइम से, ऑल ऑफ सडन उसकी एक्टिविटी ख़त्म हो गई है, जिस काम को जैसे अगर वो क्रिकेट बहुत शौक से खेलता था तो ऑल ऑफ सडन उसके बिहेवियर में इतना चेंज आ गया है कि वो अब उस चीज़ को इंजॉय नहीं करता जो उसका फेवरेट था, जो उसकी हॉबी थी। या फिर ऐसे लोग नॉर्मल काम ठीक से नहीं कर पाते। ऑल ऑफ सडन कोई देखिए कि एक इंसान है जिसके ऊपर जिम्मेवारियां हैं और वो रेगुलरली ऑफिस जाता था, आता था और नॉर्मल अपनी डे टू डे लाइफ जीता था, ऑल ऑफ सडन कोई ऐसा ट्रिगर हुआ, कोई ऐसा एपिसोड हुआ जिसकी वजह से ये जो दबे हुए लक्षण थे सामने आए, तो आप नोटिस करते हो कि इसके बिहेवियर में चेंजेस हैं, ये कटा कटा सा रहता है, ये बात करते हुए उसकी आवाज़ में कंपन है और ये इंसान अभी सारा दिन सो भी सकता है, लेट भी सकता है, बिल्कुल किसी से बात नहीं करता। और अगर दो चार लोग बैठ के कुछ किसी टॉपिक को लेके बात कर रहे होते हैं तो ऐसा इंसान कुछ और ही बीच में किसी और बात को लेके करता है, which is very obvious, आपको दिख रहा है कि कुछ तो गलत चल रहा है इसके साथ। तो अगर आप इस तरह के बिहेवियरल चीज़ें देखें, कोई अपने आप से ही बात कर रहा होता है, आप देखें कोई इंसान होता है जो अपने आप से ही बात कर रहा होता है, आप उसको ऑब्जर्व करें कि इस तरह का इंसान ये अपने आप में बड़बड़ा रहा है, बात कर रहा है, तो वो इंसान बात बड़बड़ा नहीं रहा होता, उसे हेलुसिनेशन हो रही होती है, उसे आवाज़ें सुनाई देती हैं और उन आवाज़ों का जवाब देने की कोशिश करता है। उसके लिए वो नॉर्मल है, वो नेचुरल है। हमारे लिए हमें लगता है ये पता नहीं क्यों बड़बड़ा रहा है। तो आप अगर किसी को देखते हैं जिसमें इस तरह के व्यवहार बोलते हैं, जिसे बिहेवियरल चेंजेस किसी में आप ऑब्जर्व करते हैं, तो डेफिनेटली बिना टाइम वेस्ट किए उसको एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास, एक डॉक्टर के पास लेके जाए। एक साइकेट्रिक ट्रीटमेंट होगा उनका, ताकि जितना जल्दी इंटरवेंशन हो, जितना जल्दी उनका ट्रीटमेंट हो, उतनी ही जल्दी उनकी सेहत पे कंट्रोल या सुधार हो।
जी, बहुत अच्छी बात है कि मतलब अगर वाकई में अगर हम टाइम रहते अगर हम डॉक्टर से कंसर्न कर लेते हैं, हम एक किसी बड़ी चीज़ को होने से रोक सकते हैं।
जी, कोई आपदा होने से आप पहले ही उसको रोक सकते हैं।
जी जी, पहले इसको रोक सकते हैं। बाकी मैम ये है कि जैसे बोला आपने भाई बहुत सारे लक्षण हमने बात किया, लक्षण जैसे होता है कि हर पर्सन में अलग अलग होते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर पेशेंट में एक ही तरह के हों। तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि मतलब आपने जितने भी लक्षण बताए, एक में हमें दूसरा एनवायरमेंटल हमें दिख रहा है, दूसरे में हमें कुछ और दिख रहा है, तो क्या is it possible कि ऐसा होता है?
जी हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है। कई बार कुछ जो सिम्टम्स हैं, कई बार कुछ जो लक्षण है वो बहुत ही सामने होते हैं, आपको दिखाई देते हैं, और कई बार वो बहुत ही डॉर्मेंट होते हैं, बहुत ही लेसर लेवल पे होते हैं, इतनी जल्दी वो ऑब्जर्व नहीं हो पाते हैं। तो yes, it's definitely possible.
अच्छा मैम, अगर हम इसमें एज ग्रुप की बात करते हैं तो ये किस एज ग्रुप में बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलता है? क्योंकि हर एक का क्राइटेरिया होता है, जैसे कुछ डिजीज़ ऐसी होती हैं जो चाइल्डहुड में होती हैं एंड कुछ डिजीज़ ऐसी होती हैं जो यंगस्टर्स में होती हैं एंड कुछ ऐसी होती हैं कि बहुत ज़्यादा एल्डर पर्सनस को होती हैं। तो इसका अगर हम एज ग्रुप अगर आपसे जानना चाहें तो इसमें किस एज ग्रुप को ये ज़्यादा अफेक्ट करता है, इस तरीके की प्रॉब्लम्स किस में ज़्यादा देखने के लिए मिलती हैं?
ऑन जेनेरिक लेवल जब देखा जाए तो Schizophrenia से पीड़ित लोग ज़्यादातर 13% एंड अबव की एज कैटेगरी में फॉल करते हैं। वेयर एज जब हम एक मेल को, एक आम पुरुष को लेके देखें तो उसके अर्ली टीन एज से लेके उसके 20 इयर्स ऑफ एज तक ज़्यादा चांसेस हैं, और जो फीमेल्स हैं वो 30 to 40 के बीच में ज़्यादा चांसेस हैं उनके इस प्रॉब्लम के, मतलब होती हैं डॉर्मेंट बट they उभर के तब सामने आती हैं because वो ट्रिगर होती हैं किसी ना किसी एपिसोड की वजह से।
अच्छा, अभी हम लोग जैसे आपने अभी बात कर रहे हैं कि एक मेल एंड फीमेल की बात कर रहे हैं, तो अगर हम उनसे मतलब उनसे कंपेयर करें तो इसका शिकार मेल्स ज़्यादा होते हैं या फीमेल्स ज़्यादा होती हैं?
देखिए, ये एक्चुअली कहना तो बहुत मुश्किल है कि ज़्यादातर कौन इस चीज़ का शिकार होता है, बट ऑन जनरल लेवल जो फीमेल होती हैं they are more open, they are more communicative, तो स्ट्रेस अगर आता भी है they are some way they are able to handle it because वो फीलिंग्स को शेयर करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो उनको कोई भी एपिसोड उनके लिए इतना ज़्यादा वो ख़तरनाक नहीं होता है। लाइक अगर कोई ऐसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन आई है जो ट्रिगर का काम करती है तो वो उनके लिए इतनी स्ट्रेसफुल नहीं होती because they are more resilient to stress हम कहते हैं। वेयर एज जो मेन होते हैं वो ज़्यादा अंदर ही अंदर रहते हैं, ज़्यादा किसी से बात नहीं करते, तो कहीं ना कहीं उनमें ये स्ट्रेस जो है वो ज़्यादा पाया गया।
अच्छा मैम, हम लोग अभी आपने मेल एंड फीमेल्स के लिए भी बताया कि फीमेल्स जो हैं बहुत ज़्यादा अफेक्टिव नहीं करती हैं, राइट?
नहीं, I am not saying नहीं करती हैं, I am saying किसी स्पेसिफिक ट्रिगर को वो हैंडल कर लेती हैं, बट the ratio जो है वो क्लियरली बताना मुश्किल है। अगर जेनेटिक फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं तो फीमेल भी इक्वली इफेक्टिव हो सकती है, but the thing is that male ज़्यादातर जो है वो अपने इमोशंस को शेयर नहीं करते हैं, वो तो कोई भी सीरियस एपिसोड हो वो उनके लिए ज़्यादा ट्रोमेटिक होता है। आपने देखा भी होगा कि ऑल ओवर वर्ल्ड जो मेन हैं वो हार्ट अटैक से ज़्यादा, कार्डियक अरेस्ट से ज़्यादा डेथ होती है as comparative to female counterpart. Ji.
अच्छा मैम, और ये बोला जाता है कि इस बीमारी को एक डिग्री के थ्रू मापा जाता है कि मतलब जैसे और बीमारी में ऐसा होता है कि स्टेजेस वगैरह होती हैं कि कौन किस स्टेज पर है, कौन किस लेवल पर है, जैसे फर्स्ट लेवल पे है, सेकंड लेवल पे है, तो इसमें डिग्री से कंपेयर किया जाता है कि कौन किस डिग्री का मतलब जो भी है इसकी Schizophrenia का जो शिकार है उसको डिग्री से देखा जाता है।
Schizophrenia के 3 कैटेगरीज में फॉल होता है। जो सबसे लीस्ट होता है that is prodromal stage, and दूसरा एक्टिव स्टेज होता है और तीसरा होता है रेजिडुअल स्टेज। तो प्रीड्रोमिनल स्टेज जो होता है उसके अंदर हमारे जो लक्षण होते हैं, वो सिम्टम होते हैं, वो ज़्यादा उभर के बाहर नहीं आते, ज़्यादा से ज़्यादा बिहेवियरल चेंजेस होती हैं जो समझ में आती हैं कि बंदा कटा कटा सा रहता है, किसी से ज़्यादा मिलजुल के बात नहीं करता, क्योंकि जो लोग Schizophrenia से पीड़ित होते हैं वो इतनी जल्दी सोशलाइज नहीं कर पाते हैं, उनके ज़्यादा दोस्त नहीं होते हैं, वो ज़्यादा सोशल सिचुएशन में अपने आप को अच्छे से कंडक्ट नहीं कर पाते। एज अ रिजल्ट वो सबसे कटे कटे से रहते हैं और बहुत ही डिप्रेस्ड फील करते हैं, बहुत ही लो फील करते हैं, एनर्जी लेवल्स उनके बहुत लो फील करते हैं। तो वो एक स्टेज होता है जो जनरली इग्नोर हो जाता है और क्लियरली बाहर नहीं आता कि it could be that. लेकिन जब हम सेकंड स्टेज पे आते हैं, एक्टिव स्टेज पे, एक्टिव डिग्री पे, उस पे क्या होता है कि it is hallucination और डिल्यूजन्स बहुत ही क्लियरली सामने आता है। तो that is the time जब बिना डिले के, बिना किसी और सोच विचार के आपको उनको इमीडिएट उनका ट्रीटमेंट कराना चाहिए और डिले नहीं करना चाहिए। वेयर एज रेजिडुअल स्टेज में क्या होता है कि आपने प्रॉपर ट्रीटमेंट लिया है एज वेल एज अपना डाइट एंड एक्सरसाइज और मेडिसिन के साथ साथ आपने अपना थेरेपी भी कराई है और कहीं ना कहीं सिम्टम्स जो हैं वो अभी कंट्रोल में आ गए हैं और फिर वो बहुत ही कम हो गए हैं, यानी जो साइकोटिक एपिसोड्स होते हैं वो ज़्यादा रियकर नहीं होते। जी।
अच्छा मैम, और ये है कि हम इन डिजीज़ का, Schizophrenia का पता लगाने के लिए क्या कुछ स्पेशल विशेष टाइप के कुछ टेस्ट भी कराए जाते हैं कि किससे हम इनको जज कर सकते हैं, ऐसा भी कुछ होता है?
Absolutely, tests are on the basis of hallucination और डिल्यूजन के बेसिस पे ही टेस्ट किए जाते हैं और उस टेस्ट के दौरान ही डायग्नोस्टिक होता है कि कौन कितने डिग्री का तक अफेक्टेड है इस प्रॉब्लम से। जी
अच्छा, और ये है कि हम डॉक्टर से कब किस टाइम पे कंसर्न करें, कौन सा ऐसा टाइम होता है कि टाइमली हम उन डॉक्टर से कंसर्न करें? एक टाइम पीरियड भी होता होगा, क्योंकि लोग क्या होता है कि हमेशा ये होता है कि जब भी कोई बीमारी अगर पता भी चल जाता है, अगर लक्षण भी उनको पता चल जाते हैं, उसके बाद भी वो बहुत डिले करते रहते हैं। तो एक एंडिंग पॉइंट क्या होता है कि हम उस टाइम पे 100 मतलब हम लोग को करा ही लेना चाहिए, अदरवाइज़ और भी प्रॉब्लम हो सकती है।
जी, इस तरह के लोग ना काफ़ी थ्रेट हो जाते हैं अपने लिए ही, क्योंकि उनकी जो फील करने की और बिहेव करने की जो एबिलिटी है वो अफेक्ट होती है। तो अगर आप उनकी ट्रीटमेंट में कुछ डिले करेंगे या उनको लेट लेके जाएंगे तो उनकी जान भी जा सकती है एंड ये एक रीज़न हो सकता है।
अच्छा मैम, अभी आप बता रहे थे कि अगर हम लोग समय रहते अगर डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं तो जान जाने का भी खतरा हो सकता है। फिलहाल उसके अलावा भी अगर टाइमली अगर हम डॉक्टर से कंसर्न नहीं करते और किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है एक पेशेंट को?
अगर टाइमली डॉक्टर से नहीं मिले तो ये जो सिम्टम्स अभी इनकी डिग्री कम होती है वो बढ़ती जाती है और जितना हम ट्रीटमेंट में डिले करेंगे उतना ही ज़्यादा लंबा ट्रीटमेंट भी चलेगा। तो एक टाइमली इंटरवेंशन और टाइमली ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये एक सीरियस प्रॉब्लम है, इसको इतना लाइटली नहीं ले सकते। तो जैसे ही किसी को लगे कि प्रॉब्लम क्या होती है ना, इलाज और ट्रीटमेंट वहीं पे आसान हो जाता है जहाँ पे लोग समझ जाते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम मुझे है। ज़्यादातर देखा गया है हमारे देश में परिवार वाले या जो इस Schizophrenia से पीड़ित हैं वो यकीन ही नहीं करते हैं कि उन्हें ये प्रॉब्लम है। थोड़े दिन ट्रीटमेंट करेंगे, थोड़े दिन दवाई लेंगे, थोड़े दिन इलाज कराएंगे, उसके बाद उन्हें लगता है कि छोड़ देंगे कि असर नहीं हो रहा। इस तरह के ट्रीटमेंट में टाइम लगता है, मेडिसिन जो है वो काफ़ी सालों साल तक लेनी पड़ सकती है। तो एक पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है और हम लोगों में आदत होती है थोड़ा इसकी बात सुन लो उसकी बात सुन लो, धीरज जल्दी खोने लगते हैं तो डॉक्टर बार बार बदलने लगते हैं। बट इस तरह का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी अगर किसी को है Schizophrenia तो वो माने, और जो उसके परिवार वाले एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं उन्हें भी ये बात मानना है कि हाँ इस पर्सन को है और हमें उसको पूरी तरह से सपोर्ट करना है और उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी रखें कि इस बंदे को किस तरह से वो हैंडल कर सकते हैं।
अच्छा, हम ये भी बोला जाता है जो Schizophrenia से सफ़र कर रहे होते हैं वो दूसरों पर निर्भर हो जाते हैं, तो क्या ये बात सही है? अगर ऐसा है तो फिर वो है कि किस तरीके से निर्भर हो जाते हैं और कितना निर्भर हो जाते हैं अपने परिवार वालों के ऊपर?
देखिए, इस तरह के लोग सिंस सोशली खुद को कंडक्ट नहीं कर पाते तो अगर बिल्कुल ही इनिशियल स्टेजेस में है तो निर्भर इतने नहीं होते हैं, बट इसके भी अलग अलग फेजेस होते हैं। अगर वो कैटाटोनिक फेज में है तो इस तरह का इंसान जो होता है वो उस मोड में चला जाता है जो बिस्तर से बिल्कुल नहीं उठता, खाने के लिए नहीं उठता, नॉर्मल डे टू डे जो क्रियाएं होती हैं सुबह से रात तक उनके लिए नहीं उठता, प्यास लगी हो तो पानी पीने के लिए नहीं उठता, तो कहीं ना कहीं वो दूसरे जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन पे डिपेंडेंट हो जाता है। तो कैटाटोनिक स्टेज वाले जो लोग होते हैं वो ज़्यादातर डिपेंडेंट हो जाते हैं। अदरवाइज जो बाकी भी होते हैं जिनको पैरानोया है या कुछ है, तो फैमिली मेम्बर्स को बहुत ही स्मार्टली हैंडल करना पड़ता है कि इसको कोई इस तरह का सिनेरियो ना हो घर के अंदर कि वो ट्रिगर का काम करे या उनको डिसरप्ट ना करें, या अगर वो कोई काम बोल रहे हैं और वो नहीं कर पा रहा है तो उसको एकदम से बुली ना करें, गुस्सा ना करें, उस पर पेशेंस रखें और भूले नहीं ये बात कि वो एक पेशेंट के साथ हैंडल कर रहे हैं, अपना आपा ना खोएं।
जी अच्छा, और ये है कि ऐसा कभी कभी होता है कि Schizophrenia के जो पेशेंट हैं उनको कभी कभी ऐसा होता है कि हम देख के जज कर लेते हैं कि ये Schizophrenia से ग्रसित है और उससे सर्वाइव कर रहे हैं, लेकिन कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको देख के हम पता नहीं लगा सकते हैं कि वो ऐसी किसी बीमारी से सर्वाइव कर रहे हैं और उनकी पर जब वो बात करते हैं, वो जैसे ही बोलना शुरू करते हैं, बात करते हैं, तो उनकी बातों से हमें पता चलता है कि ऐसा कुछ है। तो क्या मतलब ऐसे कौन से सिम्टम्स होते हैं किस वजह से हम बात करने के थ्रू हम उनको जज कर पाते हैं कि ये Schizophrenia के मरीज हैं?
जी जी जी, बहुत सही क्वेश्चन पूछा आपने कि नॉर्मल दिखने वाला लोग जिसमें अभी हेलुसिनेशन है या डिल्यूजन है या और कोई सिम्टम्स हैं जो इतने क्लियरली विजिबल नहीं हैं, लेकिन जब वो बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं पता चल रहा है कि ऐसे लोग बहुत ही तेज़ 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 बात करते हैं और बात करते करते कई बार रुकते हैं, अटकते हैं, कई बार उनकी आवाज़ ट्रेमर करती है और कई बार टॉपिक कुछ और चल रहा होता है और बीच में कुछ और बोलना शुरू कर देते हैं, या नॉर्मल बात करते करते एकदम से कट ऑफ हो जाते हैं, या कोई दो लोग बात करते हो तो बीच में कूद पड़ेंगे। तो सिंस उनका जो ऑल्टर्ड ब्रेन केमिस्ट्री है, जो केमिकल बैलेंस है ब्रेन का, वो बिगड़ा हुआ है, सेरोटोनिन एंड डोपामिन वो हाई होता है, इस वजह से वो इस तरह से रिएक्ट करते हैं इस तरह के सोशल एनवायरनमेंट पे। तो जो इंसान इस तरह से बिहेव कर रहा है, इस तरह से रिएक्ट कर रहा है, that shows that that person is going through schizophrenia. And अगर आप Schizophrenia के बारे में समझें और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी रखें और जानकारी फैलाएं, तो ये कोई ऐसा नहीं है कोई छूत की बीमारी है। आप उस इंसान को बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हैं और उसके इस तरह के साइकोटिक एपिसोड्स जो होते हैं, इस तरह के एपिसोड्स रियकर ना हो, उसमें उसकी हेल्प कर सकते हैं।
जी, बहुत अच्छी आपने बात बताई है कि ये कोई छूत की बीमारी नहीं है, ऐसा चीज़ नहीं है, लेकिन फ़िलहाल फिर भी कुछ लोग बहुत ज़्यादा इससे परेशान होते हैं। लोगों को लगता है कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो हम भी ऐसा प्रॉब्लम में आ सकते हैं। फ़िलहाल अगर हम इनके ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसका क्या ट्रीटमेंट हो सकता है, किस तरीके की ट्रीटमेंट इसके लिए किए जाते हैं?
जब हम Schizophrenia के पेशेंट को ट्रीट करते हैं तो हम दो तरह की अप्रोचेस को अप्लाई करते हैं। एक होता है साइकेट्रिक ट्रीटमेंट और एक होता है साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। अब साइकेट्रिक ट्रीटमेंट में हम उन्हें मेडिकेशन देते हैं और एंटी साइकोटिक मेडिसिन्स दी जाती हैं और एंटी ट्रेमर, जैसे कहा कि बात करते हुए एंड ऑल ट्रेमर मेडिसिन्स दी जाती हैं।
उस तरह की मेडिसिन्स जो हैं वो काफ़ी सालों तक लेनी पड़ती हैं। बेसिकली ये मेडिसिन्स दी जाती हैं सेरोटोनिन और डोपामिन के लेवल्स को कम करने के लिए। और ये जो मेडिसिन्स हैं आजकल इंजेक्टेबल के फॉर्म में भी है, क्योंकि कई लोग तंग आ जाते हैं डेली डेली मेडिसिन्स लेके, तो ये अब इंजेक्टेबल के फॉर्म में भी है, जो हफ्ते में एक बार या 15 दिन में एक बार आप उसको इंजेक्शन फॉर्म में भी लगा सकते हैं। और इनके भी फर्स्ट जनरेशन और एडवांस सेकंड जनरेशन मेडिसिन्स आ गई हैं अभी मार्केट में। और थेरेपी की बात करें तो उनकी कांस्टेंट थेरेपी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें behavioural therapy, cognitive behaviour therapy, then CTC and family group therapy, तो ये सब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि पेशेंट बिल्कुल ठीक रहे और अपने आप को अच्छे से कंडक्ट कर पाए।
अच्छा मैम, इस ट्रीटमेंट के बाद जैसे आपने कई सारे ट्रीटमेंट्स बताए हैं कि मेडिसिन के थ्रू भी हम इस पेशेंट का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, बाकी और उसमें मेडिसिन्स भी कई तरीके की है जिसमें इंजेक्टिव आपने बताया कि इंजेक्शन के थ्रू की हर 15 डेज़ में इंजेक्शन से भी मतलब लेते हैं कई लोग इंजेक्शन। तो क्या इस ट्रीटमेंट के बाद जो पेशेंट है वो क्या परमानेंटली सही हो जाता है? क्या उसको बाद में कभी कोई इस तरीके की प्रॉब्लम नहीं हो सकती?
जब हम ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट ऑप्शन नहीं है, ट्रीटमेंट ज़रूर लेना बहुत कंपलसरी है, बहुत ज़रूरी है, नहीं तो तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। और जी हाँ, अगर ट्रीटमेंट रेगुलरली लिया जाए तो definitely with the passage of time बहुत फ़र्क पड़ जाता है इंसान को। और दवाई के साथ साथ एक रेगुलर थेरेपी में होना भी बहुत ज़रूरी है इस तरह के पेशेंट के लिए। तो सिर्फ धैर्य को खोना वो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो याद रखें, क्योंकि कई सालों साल मेडिसिन को खाना पड़ सकता है, तो धैर्य ना खोएं। हाँ, मैं मानती हूँ कि दवाइयों के कई साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कुछ लोगों को ज़्यादा नींद आती है या लथार्जी फील करते हैं या कुछ अलग तरह का फील करते हैं, सिम्टम्स होते हैं। बट then these symptoms, ये जो किसी भी तरह के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो इतने सीरियस नहीं हैं और वो बिल्कुल भी नहीं ये जताते कि आप मेडिसिन ना लें। तो मेडिकेशन इसमें चॉइस नहीं है, मेडिकेशन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है।
नहीं तो मैम, जो पेशेंट ठीक हो चुका है तो क्या वो दोबारा से Schizophrenia के शिकार हो सकते हैं?
सी बिल्कुल एब्सोल्युटली हो सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है, दो राय नहीं है कि नहीं हो सकते हैं। The thing is that कि अगर वो थर्ड डिग्री पे पहुंच गया है, जहां पे अभी रेजिडुअल स्टेज पे है, जहां पे अभी सिम्टम्स बिल्कुल कम हो गए हैं, ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे हैं, एंड वो डे टू डे लाइफ में अच्छे से अपने आप को कंडक्ट कर पा रहा है, बट अगर कोई इस तरह का एपिसोड हो गया, कोई इस तरह की सिचुएशन हो गई, कोई ट्रिगर ऐसा हुआ जिसकी वजह से एक तरह से जैसे फैमिली में किसी की डेथ हो जाना या कुछ इस तरह से एक सर्कमस्टांसेस ऐसे बन गए जहाँ पे उन पर्सन के पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो यस डेफिनेटली ये हो सकता है।
अच्छा मैम, अभी तो आपने फ़िलहाल एक टॉपिक पे जब बात कर रहे थे तो आपने बोला था कि कोई छूत की बीमारी नहीं है जिससे परिवारों को भी अफेक्ट करता है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि जो लोग Schizophrenia के पेशेंट के साथ में रहते हैं उनको भी अफेक्ट करता है कुछ हद तक, कुछ ऐसा परसेंटेज समथिंग कुछ ऐसा है कि उनको भी ऐसा अफेक्ट मतलब देखने के लिए मिलता है कि उनके पास भी ऐसी चीज़ें आ जाती हैं, तो क्या ऐसा है?
नहीं, क्लिनिकली ऐसा नहीं है। It is only possible अगर जेनेटिकली उस इंसान को Schizophrenia है। देखिए, Schizophrenia होने का जेनेटिकल चांसेस इस तरह से मापे जाते हैं कि अगर आपके पेरेंट्स में आपके माताजी या पिताजी से किसी एक को Schizophrenia है तो आप में वो आ सकता है, चांसेस 10% है। लेकिन अगर दोनों पेरेंट्स को है तो चांसेस 40% के करीब बन जाते हैं। तो वो एक रीज़न हो सकता है। बाकी यस, मैंने थेरेपी की बात और फैमिली ग्रुप थेरेपी की बात क्योंकि ताकि जो लोग इस तरह के पेशेंट को हैंडल करते हैं उनके लिए भी स्ट्रेस बस्टर बहुत ज़रूरी है और उनको भी टाइम टू टाइम अपनी फीलिंग्स को वेंट करना बहुत ज़रूरी है, उनके लिए भी थेरेपी लेना बहुत ज़रूरी है ताकि एक नॉर्मल इन्वायरमेंट बना रहे। बाकी बीमार को देख के बीमार आप तभी फील करते हो जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है और आप उस ऑप्शन को यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह के फैमिलीज़ जिनमें एक स्किज़ोफ्रेनिक पेशेंट हैं, उन फैमिलीज़ को ग्रुप थेरेपीज़ भी प्रोवाइड की जाती हैं जहाँ पे वो उन लोगों से मिलते हैं जिनके भी किसी के हस्बैंड को है तो वो ऐसे लोगों में ग्रुप थेरेपीज़ में मिलते हैं जहाँ पे किसी और के भी होता है, तो ग्रुप सपोर्ट मिलता है। एक आपको लगता है आप अकेले नहीं हो, और भी लोग हैं हमारी तरह जो इसको हैंडल करते हैं। तो वो डिप्रेसिव स्टेज आती है और फिर एक दूसरे को हेल्प की वजह से और रेगुलर थेरेपी की वजह से आप उसको एब्सोल्युटली काउंटर कर सकते हैं।
मैम, Schizophrenia एक ऐसी बीमारी है कि लोग लोगों से डिस्कस नहीं करते हैं, इवन इलाज कराना भी नहीं जाते हैं, इलाज कराने भी नहीं जाते हैं, क्योंकि उनको लगता है, उनको एक ही डर रहता है कि अगर हम इस तरीके की बीमारी अगर करवाने जाएंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि सब में स्प्रेड आउट हो जाए और सबको पता चल जाए, इस वजह से वो छिपाने लगते हैं। उसके लिए ये भी कहा जाता है कि इस बीमारी को जितना ज़्यादा अगर हम छुपाते हैं तो उससे और ज़्यादा ये बीमारी जो है वो बढ़ जाती है, तो क्या ऐसा होता है?
बढ़ती है। जी जी हाँ, बिल्कुल एब्सोल्युटली ऐसा होता है। ज़्यादातर हमारे रूरल एरियाज़ में, गांव खेड़े में देखा गया है कि अगर किसी को इस तरह की बीमारी होती है तो लोग सामने नहीं आते हैं, तो ज़्यादातर टाइम वो उनको पीर फ़कीर या मंदिरों में या पूजा हवन और इस तरह की चीज़ें करने लगते हैं। उनको लगता है क्या कहा जाता है, ऊपरी हवा लग गई है हमारे जो भी इंसान इससे सफ़र कर रहा है उसको। तो येस डेफिनेटली अगर हम डिले करेंगे तो डेफिनेटली इस तरह की सिचुएशन का सामना बिल्कुल करना पड़ेगा। और ज़्यादातर लोगों में ये इसलिए होता है क्योंकि उनमें नॉलेज नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है इसके बारे में। तो अच्छा है आपके चैनल के माध्यम से इस तरह का टॉपिक, मुझे लगता है पहली बार ऐसा हुआ है किसी चैनल में Schizophrenia जैसे टॉपिक को लेके अवेयरनेस फैलाई जा रही है। तो I congratulate you and your channel for taking this topic. आप इसको लेके लोगों में अवेयरनेस फैलाए, नहीं तो कोई भी ऐसा इंसान जो बड़बड़ा रहा है, जो या अपने आप से बातें करता है, या कोई भी ऐसा इंसान जो इस तरह से बिहेव करता है जैसे जो भी हमारे सिम्टम्स होते हैं Schizophrenia के, तो कोई भी ऐसा इंसान जो नहीं समझेगा उसे लगेगा कि एक जनरल कैटेगरी कि ये तो पागल है। और ये पागल वाला टैबू ना बहुत बुरा है हमारी सोसाइटी में, हम लोग समझते नहीं हैं, हम लोग रिएक्ट करते हैं। तो हमें वो जो एक इमोशनल कनेक्ट और एक भावना होनी चाहिए उनके लिए, वो नेगेटिव आती है, वो पॉजिटिव आनी चाहिए। और जिस तरह से आप लोग अवेयरनेस फैला रहे हैं, तो I am sure कई ऐसे लोग होंगे जो इसको देखेंगे और उनके कोई रिलेटिव किसी गांव में होंगे या कहीं होंगे और उनको इस तरह की प्रॉब्लम होगी, तो वो एटलीस्ट कनेक्ट कर पाएंगे कि नहीं नहीं, ये कोई ऊपरी हवा नहीं है या कोई ऐसा नहीं है, ये एक बीमारी है, सीरियस बीमारी है और ठीक भी हो जाएगी, डॉक्टर के पास ले जाना ज़रूरी है।
अब मैम, इसका ट्रीटमेंट अगर एकदम से स्टार्ट होता है, जिस टाइम हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं, तो कितना टाइम पीरियड लग जाता है इसके ट्रीटमेंट के लिए, कितना लंबा चलता है, या जो भी ट्रीटमेंट का टाइमिंग है वो एक पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, या हर पेशेंट का जो ट्रीटमेंट का जो टाइमिंग है, जो ड्यूरेशन है, वो एक ही टाइम की, अगर एक साल में टाइम लगता है सही होने के लिए तो सभी के लिए एक साल लगता है या सब में अलग अलग लगता है?
एब्सोल्युटली अलग अलग लगता है, वो डिग्री के ऊपर डिपेंड करता है किसको कितने डिग्री का Schizophrenia है, किसको कितनी डिग्री डायग्नोज हुई है। तो ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि ये एक लेमैन टर्म है और एक स्पेसिफिक उसका चार्ट है कि इधर से इधर से इधर तक रहेगा तो नहीं होगा। It differs from person to person, it differs from age group to age group. तो ये डेफिनेटली एक फिक्स नहीं है, इट अलग है, हर इंसान का अलग है, जितना उसका लेवल है, जितना एडवांस लेवल है, उतना लंबा ट्रीटमेंट चलेगा।
मैम, और हम अगर Schizophrenia के पेशेंट के खान पान की बात करते हैं तो उनके क्या उनको कोई पर्टिकुलर डाइट फॉलो करना पड़ता है? ये जो नॉर्मल पर्सन खाते हैं या नॉर्मल पर्सन की जो डाइट होती है उसी डाइट पे रह सकते हैं?
बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। जो स्किज़ोफ्रेनिक पर्सन होते हैं, वैसे तो नॉर्मल हेल्दी खाना खाना चाहिए और जो अवॉइड करना चाहिए वो है बिल्कुल कैफीन, जिनमें कैफीन होता है या अल्कोहल बेस्ड कुछ खाने होते हैं, या फिर ज़्यादा चीनी वाले खाने होते हैं, शुगरी फूड, हर वो चीज़ जिसमें सिंपल कार्बोहाइड्रेट होता है और जिससे वो एकदम से सेरोटोनिन और डोपामिन का लेवल बढ़ सकता है, एक्साइटमेंट लेवल बढ़ सकता है इंसान का। तो खाना बिल्कुल सिंपल सादा खाना होना चाहिए। बस थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको कि मीठा और इस तरह का खाना, जो घर का बना खाना जनरली ठीक रहता है, बट अगर बाहर का भी ओकेजनली खा सकते हैं, बट वो खाना कैफीन बेस्ड ना हो, अल्कोहल बेस्ड ना हो।
मैम, आपने मीठे की बात की कि मीठा अवॉइड करना चाहिए, क्यों, क्या रीज़न है इसका?
Because जब हम मीठा खाते हैं तो हमें इंस्टेंट रश मिलता है। इंस्टेंट मीठा is in the form of simple carbohydrates, तो वो इंस्टेंट जो शुगर मिलता है, जो फ्रक्टोज मिलता है हमारी बॉडी को, वो इमीडिएटली रिएक्ट करता है। जैसे कुछ लोग लेजी फील करते हैं तो आप लोग जब अभी स्टूडियो में हैं, आप लोग डे बाय डे शूट करते हैं, तो जब आप थक जाते हैं तो आप क्या पीते हैं? आप बोलते हैं चाय ले आना, कॉफ़ी ले आना। क्यों पीते हैं? क्या वो फीकी पीते हैं? नहीं, वो चाय कॉफ़ी वो एक कप आपको इंस्टेंट एनर्जी फील कराता है, आपको एक इमीडिएट रश फील करता है, आप डिप्रेस या लो या थकान के एलिवेटेड मूड्स आ जाते हैं। सो वो इलेशन को फील करने के लिए हम वो चीज़ें लेते हैं। कॉफ़ी ज़्यादातर इसीलिए सेवन में की जाती है अगर थके हों, वो इलेशन को बढ़ाता है। तो बट जो स्किज़ोफ्रेनिक है वो ऑलरेडी इलेटेड स्टेट में रहता है और इस तरह के इंसान जो ऑलरेडी इलेटेड स्टेट में रहता है उसको इस तरह का कोई भी खाना जो शुगर वाला हो या कुछ हो तो वो ऐसा खा लेगा तो फिर उसकी सिचुएशन जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी, उसे खुद ही नहीं पता चलेगा कि मैं अपने आप को किस तरह से कंडक्ट करूं, वो हाइपर हो जाएगा एकदम से।
और मैम, एक एटमॉस्फेयर बहुत ज़रूरी होता है एक पेशेंट के आसपास का एटमॉस्फेयर, कि किस तरीके का एटमॉस्फेयर हमें रखना चाहिए। Schizophrenia के जो पेशेंट होते हैं उनके आसपास का एटमॉस्फेयर किस टाइप का होना चाहिए, किस तरीके की कंडीशंस होनी चाहिए, क्या चीज़ उनके सामने नहीं करनी चाहिए जिस वजह से उनको और ज़्यादा दिक्कत हो।
सबसे पहले उनकी किसी भी बात पे ना रिएक्ट नहीं करना चाहिए। हमें खुद को कॉन्स्टेंटली रिमाइंड कराना है कि वो पेशेंट है, मुझे सब्र रखना है, तो उसके साथ रिएक्ट मत करो। अगर वो किसी चीज़ में है और बिजी है तो उसे इंटरप्ट ना करें, या एकदम बॉसी ना हो या कुछ इस तरह से बुली करने की कोशिश ना करें। प्यार वाला एनवायरनमेंट देना और उनकी प्रॉब्लम को समझना बहुत ज़रूरी है। वो एक पेशेंट है जो रिस्पॉन्सिबल नहीं है अपनी कंडीशन के लिए, बट वो ये फेस कर रहे हैं और वो अकेले हैं और उन्हें आपके साथ की, आपकी हेल्प की और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपके प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो जो भी इस तरह के लोगों के साथ हैं वो भूले नहीं इस बात को।
बाकी ये है कि जिस तरीके से मतलब हर चीज़ के लिए हम एक मतलब अपने हेल्दी रहने के लिए हम लोग एक एक्सरसाइज, योगा एंड बहुत सारी चीज़ें हम लोग करते हैं, तो क्या इस Schizophrenia के पेशेंट के लिए क्या कोई विशेष प्रकार का कोई योगा होता है, कोई एक्सरसाइज होती है जिससे हम उनका जो Schizophrenia से जो प्रॉब्लम है उसको हम कम कर सकते हैं?
जी जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
योगा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हम हमेशा कहते हैं कि जो भी पेशेंट हैं जो Schizophrenia से गुजर रहे हैं वो योगा करें। थोड़ा सा परहेज से करना पड़ता है, जैसे आप प्राणायाम करें जो बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत फ़ायदेमंद है, ना हर एक इंसान के लिए नहीं बल्कि Schizophrenia के लिए भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद यस, कुछ योगिक पोजेज हैं जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मेडिटेशन को थोड़ा अवॉइड करना है, मेडिटेशन फेज में नहीं जाना है, प्राणायाम रेगुलर करना है और कुछ योगिक पोजेस जैसे ताड़ आसन है और शवासन है और what you call it child pose कहते हैं हम उसको, अर्धमुखासन है और अपना वॉरियर पोज कहते हैं। तो इस तरह के जो आसन्स हैं ये मूड को इम्प्रूव करते हैं, स्ट्रेस को दूर करते हैं, माइंड में कामनेस को लेके आते हैं, मूड को अच्छा करते हैं, कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं। तो इस तरह के पेशेंट्स के लिए इस तरह का योग बहुत ही उम्दा है।
मैम, आखिरी सवाल आपसे एक और चीज़ ये पूछना चाहती हूँ कि कुछ लोग क्या करते हैं कि जब आप अपने किसी डिजीज़ के बारे में आप किसी से डिस्कस करते हैं तो हर कोई अपनी अपनी राय देने लगता है कि आप ये वाली मेडिसिन ले लीजिए, आप ये वाली मेडिसिन ले लीजिए या ऐसा कर लीजिए। तो क्या ठीक है कि हम डॉक्टर से विदाउट कंसल्टेशन के हम लोग इस तरीके से काम कर सकते हैं या डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद ही हम कोई मेडिसिन लें?
जी बिल्कुल, अपने आप से दवाई नहीं लेनी चाहिए। देखिए ये जानलेवा भी हो सकता है क्योंकि इस तरह के पेशेंट को सुसाइड के ख्याल भी बहुत आते हैं। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि अपने हिसाब से कुछ भी दे दिया। उसका डिग्री क्या है वो आपको पता होना चाहिए। एक अच्छे साइकेट्रिस्ट को ही पता है कि इसका ट्रीटमेंट क्या करना है, दवाई का कितना डोज देना है, कितनी बार देना है। तो अपने से कुछ मत कीजिए, because अगर आपने कुछ भी ऐसा किया और कल को वो बंदा सुसाइडल फील कर रहा हो और सुसाइड अटेम्प्ट कर ले तो वो फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा और वो जो गिल्ट होगा उसके अराउंड वो बहुत ज़्यादा होगा। एक चीज़ याद रखने की कोशिश करें कि जो भी ऐसे फैमिली मेम्बर्स हैं जिनके घर में ये प्रॉब्लम है, जो ये अपने फ्रेंड्स को जानते हैं जो ये फेस कर रहे हैं, पेशेंस बहुत ज़रूरी है और दवाई को खाते रहना है रेगुलरली और कई सालों तक खाना है, तब जाके इस ट्रीटमेंट के ऊपर कुछ कंट्रोल हो सकता है। और कहीं ना कहीं अगर आप इसको बीच में छोड़ दें या डॉक्टर फ्रिक्वेंटली बदलें, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, तो उससे हार्म होगा, उससे नुकसान ज़्यादा होगा, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसको लाइटली ना लें और सेल्फ मेडिकेशन तो बिल्कुल भी ना करें।
आखिर में हम चाहेंगे आप हमारे prime tv के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
जी बिल्कुल, सबसे पहले thank you so much Prime TV का मुझे यहाँ बुलाने के लिए और इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आज हम बात कर पाए उसके लिए।
मेरी आप लोगों से सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है कि Schizophrenia के पेशेंट को आप कोई अछूत ना समझें या पागल ना समझें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस बारे में, इस प्रॉब्लम के बारे में आप, ये जो साइकोटिक डिसऑर्डर है इसके बारे में आप अवेयरनेस फैलाएं और अच्छे से इनको ट्रीट करें और इनको एक अच्छा एनवायरनमेंट दें। और आपके फ्रेंड सर्कल में, फैमिली सर्कल में कोई ऐसा है जो आपको लगता है कि पीड़ित है इस चीज़ से और उनको नहीं समझ आ रहा ये क्या है, तो प्लीज़ उनको गाइड करें कि वो एक बार जाके डॉक्टर को दिखाएं और उनका सही ट्रीटमेंट शुरू कराएं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, हर वो इंसान जो खुद से बड़बड़ाता है या खुद से बातें करता है या उसे कुछ दिखाई देता है, सुनाई देता है जो एक नॉर्मल इंसान को नहीं सुनाई देता है, तो ऐसा नहीं है कि भूत है, प्रेत है, तो अंधविश्वास ना करें और सही ट्रीटमेंट कराएं। तो प्लीज़ अंधविश्वास से बाहर निकल के सही रास्ते पे चलें, तो कोई भी प्रॉब्लम प्रॉब्लम नहीं रहती, वो एब्सोल्युटली मैनेज हो जाती है।
आज के prime tv के शो HealthMantra में हमने बात की Dr.SupreetBali से, जो कि एक साइकोलॉजिस्ट हैं। इनसे हमने Schizophrenia पे बात की, जिन्होंने हमें Schizophrenia से संबंधित काफ़ी अच्छी जानकारी दी है। उम्मीद है आपको ये सभी जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक पे और एक नए डॉक्टर के साथ पे। तब तक आप देखते रहिए prime tv. नमस्कार।